पूरी मिलिट्री की पोर्ग खोल कर रखती है नसरला ने एक ऐसा दावा किया है जुसके बाद बन्यामिन नितन्याहू भी सवालों से बच रहे हैं दस मिनिट में हिजबुला ने ऐसा ओपरेशन किया जुसके बाद नितन्याहू को पूरे इसराइल से कहना पड़ा जाकते रहो देखे रहे हैं पूरे इसराइल में इस ड्रोन फुटेज ने तहल का मचा दिया है इस बुला दावा कर रहा है कि अब इसराइल के इंज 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 इलाके और उसके बड़े ठिकानों के तफसील उसके पास है उनकी सही लोकेशन और उनके बड़े राज उनके पास पहुँच चुके हैं दस मिनट के वीडियो में हेजबुला ने दिखाया इसराइल का अन्त दस मिनट के वीडियो में नसराला ने दिखाया अपना खुफिया मिशन दस मिनट के वीडियो में क्या हेजबुला ने खोज निकाला इसरेल का एटम बंप दस मिनट के वीडियो में हेजबुला ने अपने सबसे बड़े दुश्मन को दिया 440 वोल्ट का जटका दस मिनट का वीडियो देखकर नेतन याहू को पूछना पड़ा वीडियो बनाने वाला ये ड्रोन किसका? जबसे हिजबुल्ला ने इस्रेल को डराने वाला ये वीडियो जारी किया है नेतन याहू की सरकार के हाथ पाउं फूले हुए है इस्रेल की सेना को समझ में नहीं आ रहा कि घाजा में हमास से निप्टें या फिर हिजबुल्ला की नई धमकी से अब तक हिजबुल्ला ने उत्तरी इस्रेल में नेतन याहू को बहुत बड़ा सदमा दिया है हिजबुल्ला का एक एक हमला इस्रेली सेना के रुद्बे पर सर्जिकल स्ट्राइक जैसा है और अब हिजबुल्ला की तरब से जारी की गई ड्रोन फुटेज ने इसरेल के सामने बड़े खत्रे की घंटी बजानी शुरू करती है नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसरेल के ऊपर ओड रहा है दस मिनट के इस फुटेज में ड्रोन इसरेल के कई शहरों पर ओड़ा है 18 जून दो हजबुल्ला का जो ड्रोन इसरेल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तजवीरें खीच कर वापिस लेपनान ले गया इसरेल उसका कुछ भी नहीं बिगार पाया ये ड्रोन उतरी इसरेल के किरियाद शमोना, नहरिया, सफ़र, कार्मी, अफुला शहरों से लेकर इसरेल के हाइफा पोर्ट तक औरता हुआ दिखाया गया हाइफा पोर्ट पर इसरेल की मेवी का बेस है यहाँ इसरेली नौसेना के शिप खड़े होते हैं इसके अलाबा एक्सपोर्ट इंपोर्ट होने वाला सामान भी यहाँ बड़े पैमाने पर स्टोर किया जाता है हाइफा पोर्ट के आसपास की पूरी टोर लेने वाले हेजबुला के ड्रोन ने इसरेल कैम्प में खलबली बचा दी है दस मिनट के वीजियो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिलमाया है जैसे देख कर नेतन्याहू को मुस चले स्वेशल रिपोर्ट पे